मेरे सपनों को पंख लग गए।
पुष्पांजलि कॉलेज ऑफ नर्सिंग आगरा पेश करते हैं सफलता की कहानियाँ। मेरे सपनों को पंख लग गए। एपिसोड थ्री, Rahul. नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी हमें भेजी है झांसी के चिरगांव तहसील से Rahul ने। Rahul लिखते हैं, कोरोना की पहली लहर में मैंने अपने पिता को खो दिया था। माँ और छोटी बहन की ज़िम्मेदारी मुझ पर आ गई थी। समझ ही नहीं आ रहा था कि करूँ तो करूँ क्या, कैसे घर चलेगा, मैं आगे क्या कर पाऊंगा। एक दिन आकाश भैया मेरे घर पर आए और मुझे उदास देखकर बहुत दुखी हुए। मैंने उन्हें बताया कि अभी तो मैं सिर्फ ट्वेल्थ में ही हूँ, ऐसे में मुझे कौन तो नौकरी देगा और कितना ही पैसा देगा। आकाश भैया ने कहा कि जहां एक दरवाज़ा बंद होता है ना, ईश्वर वहां कई दरवाजे खोल देता है। तुम बिल्कुल फिक्र मत करो, तुम्हारे लिए पुष्पांजलि कॉलेज ऑफ नर्सिंग है ना, जहां तुम्हारे पिता के ना रहने के कारण मुफ्त नर्सिंग शिक्षा मिलेगी। रहना, खाना पीना सभी कुछ तुम्हारे लिए बिल्कुल फ्री रहेगा। बस तुम मन लगाकर ट्वेल्थ पास कर लो। मेरे तो मानो सपनों को पंख लग गए। ट्वेल्थ के बाद मैंने पुष्पांजलि कॉलेज ऑफ नर्सिंग से जीएनएम में एडमिशन लिया, जो कि तीन साल का कोर्स है। वो भी मेरे लिए बिल्कुल फ्री था। पिता को खोने के बाद मुझे मेरे ट्रेनर्स के रूप में पिता मिले, जिनका मैं प्रिय स्टूडेंट हूँ और जिनकी सही ट्रेनिंग की वजह से आज मैं अस्पताल के कई मरीजों का चहेता बेटा हूँ, तो कई मरीज बहनों का भाई हूँ। मैं अच्छे से ट्रेनिंग ले रहा हूँ, काफ़ी काम सीख गया हूँ। मेरे सर कहते हैं कि अच्छे से पढ़ाई करो, सब सीख लो, तो तुम्हारी नौकरी पुष्पांजलि हॉस्पिटल में पक्की। मेरे परिवार की ज़िंदगी अच्छे से बीतेगी, अब ये मुझे पूरा विश्वास है। तो दोस्तों, ये थी झांसी के तहसील चिरगांव के Rahul की, जिसके सपनों को तब पंख लगे जब उसने उड़ने की उम्मीद ही खो दी थी। असल में जिंदगी की उड़ान के लिए पंख की नहीं, बल्कि जज्बे की ज़रूरत होती है, और ज़रूरत होती है लगन, मेहनत, ईमानदारी और सही वक्त को पकड़ने की। Rahul के सपनों को तो पंख लग गए। अब आप बताइए, आपकी कोई कहानी है तो हमसे शेयर कीजिए आपकी कहानी, ताकि हम उसे दुनिया तक पहुंचाएं और आप शायद किसी की प्रेरणा बन जाएं। तो मिलती हूँ अगली बार एक नई आप बीती लेकर, जो शायद हमारे आसपास की ही हो।
मेरे सपनों को पंख लग गए, मेरे सपनों को पंख लग गए।
तब तक व्यस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और अपनों का ख्याल रखिए। नमस्कार।
राहें आसान हुई, मंजिल को पंख लग गए, मेरे सपनों को। पंख लग गए।